असोक नगर से खेतों के लिए कीट नाशक दवाईयां लेकर अपने घर जा रहे एक 20 बरसी यूवक की सड़क हाथसे में मौत हुगई अथाई खेडा के पास सड़क पर बैठे मवेशियों से यूवक की बाइक तकरा गई जिसके बाद गंभीर हालत में उसे जिलास पता लाए जहां से भोपाल रिफर कर दिया लेकिन यूवक ने रास्ते में ही दम तोड़ दिया मुंगावली थाना छेतर के नानोती गाव निवासी 20 वर्सी यूवक शैलेंद्र पिता बाबू लाल पन्थी खेत में डालने वाली कीट नाशक दवाई लेने के लिए मंगलवार की शाम की समय आसोक नगर आया हुआ था यूवक दवाई लेकर निकला तब तक अधेरा हो चुका था जैसे ही विदिसा रोड इस सित अथाई खेडा के पास पहुँचा तो सड़क पर कुछ मवेसी बैठे हुए थे यूवक की वाईक मवेसियों से टकरा गई जिससे वह गंभीर रूप से घायल हो गया वहां सिरोज पहुंसते ही यूवक ने दम तोड़ दिया सिरोज अस्पिताल में डॉक्टरों ने मृत घोशित कर दिया जिसके बाद पोस्माटम के लिए जिला स्पिताल लेकर आए जहां पर बुद्धवार की सुभा कि समय पोस्माटम कर परिजनों को सौप दिया कालाब आयश्मान जन आरों के योजना के तहट सभी प्रकार के मेडी क्लेम की सुविधा उपलब्द है हमारे यहां लेजर कैंसर अस्थी रोग एंडोस्कोपी लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोग का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है कैं कैंसर के इलाज एवं ओपरेशन अब रीवा के नैशनल अस्पिताल में उपलब्द हैं नैशनल होस्पिटल के संचालर डॉक्टर अखिलेस पटेल के द्वारा उपलब्द करवाई जा रही हैं सभी सुविधाएं आइसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के ल 8 3 1 5 5 1 पर हमारा पता है नैशनल होस्पिटल समान तिराहा रीवा संपर्क करे 0 7 6 6 2 3 5 9 9 7 4 पर या फिर संपर्क करे 8 6 0 2 8 8 5 9 9 0 पर